तो दोस्तों, part 10 में हम लोगों ने सीखा था कि audience कितने type की होती है, आज हम और detail में जाएंगे और मैं आपको बताऊंगा कि audience कितना जादा important है facebook ads में, so let's go So my name is T and you are watching online money as usual, अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो make sure चैनल को subscribe कि bell का icon press करें और यह जो पूरी series मैं तयार कर रहा हूं on demand क्योंकि मैंने एक poll generate किया था और जिसमें मैंने कहा था कि लोगों को क्या facebook ads की जरुवत है, लोगों ने कहा था हम सीखना चाहते हैं, तो यह मैंने series start किया है, guys लेकिन आप लोग देख नहीं रहे हो, पूरा अच्छे से देखो, detail से देखो और apply करो, बहुत important है, हाँ हो सकता है, थोड़ा boring लग रहा हो, यह पूरा जो session चल रहा है, but अगर आप सीखोगे नहीं, तो कैसे करोगे, आपको सीखना पड़ेगा, देखो और लो समझा रहा हो, पूरा 0 से अपर लेवल तक लेजा रहा हो, तो make sure आप समझो इस चीज़ को, और इस वीडियो को like करो, because आपका एक like मुझे बहुत सदा motivate करता है, ऐसी वीडियो बनाने के, तो please यह काम जरू करो, तो यह है part 11, और part 11 में हम लोग जानने वाले हैं, और detail में, detailed targeting ठीक है, पहले मैंने बताया कि audience कितने type की होती है, team type के audience के बारे मैंने बताया, last part में, last part, 10th part में, अब हम लोग detailed targeting के बारे में पढ़ेंगे आगे, इसमें 3 चीज़ होती है, demographic, interest और behavior, आज हम लोग demographic के बारे में पढ़ेंगे, कि यह क्या chapter है, कैसा काम करता है, ठीक है, त तो demographic के बारे में हम लोग पढ़ना, अब start करेंगे, तो जैसे कि यहाँ आप देको लिखा है, detailed targeting, ठीक है, लोग क्या करते है, सीधा आते है, मुझे promote करना है, कोई affiliate product, ठीक है, कुछ affiliate marketer के साथ, तो मैं क्या करूँगा, affiliate marketing, यहाँ आकर लिख दूँगा, ठीक है, लोग ऐस ठक करते हैं, राइट, आकर यह लिखे, यह आ गया, यह आ गया, ठीक है, लेकिन यह किस चीज में आया, यह job title है, क्या है, किस में आया, कौन से category में आ रहाएट, यह हमें नहीं पता होता है, जैसे कि दोगो affiliate marketing, marketing, ठीक है, दोगो अब यहाँ क्या आ रहा है, job title आ रहा है, employee ROI आ रहा है, इंट्रेस्ट आ रहा है, behavior आ रहा है, सब में आ रहा है, तो अब हमको नहीं पता कि कैसे इसको target करते हैं, किस चीज की category में आता है, तो यहाँ देखो एक browser लिखा हुआ है, browser में click करो, तो यहाँ देखो 3 चीज आता है, आप detailed targeting में 3 चीज के base पे target करते हो, अपन ये market को, अपने target market को, बहुत ज्यादा important है ये part याद रखना, बहुत ज्यादा, मतलब next level important है ये part, okay, so demographic में जैसे ही click करता हूँ, तो को demographic में जैसे ही click करता हूँ, यहाँ पर आपको मिल जाता है education, financial, life event, parent, relationship or work, मतलब इनके basis पे आप demographic को लेकर, लोगों को target कर सकते हो, ठेक है, अब जब आप कोई education offer चलाने जा रहे हो, किसी college, school, tuition, या कोई भी education center के लिए, ठीक है, तो यहाँ पर education level पर लोगों को target कर सकते हो, अब जैसी मैं education level पर click करूँगा, यहाँ दिखाएगा, क्या भाई, आप high school को target करना चाहते है, university में जो लोग पढ़ना चाहते है, पढ foundation degree ले रहे हो, उनको target करना चाहते हो, master's ले रहे हो, some university मतलब कुछ university का आप target करना चाहते हो, मैं जैसे इसमें ok करूँ हा, तो यहाँ पर target का game के जादा, अब देखो आप इससे कैसे, अच्छा काचा amount generate करोगा, बहुत सारे लोग आते हैं, tuition जो खोलते हैं, वो बोलते हैं, बाई हम सिर्फ high school वालों को पढ़ाएंगे तो जब आप high school वालों के लिए add on करने जाओगे तो आप simply में आओगे education level पे और यहां पर click कर दोगे जैसी यहां click करोगे तो आपका जो add है न वो सिर्फ उनी लोगों का brainwash करेगा जो high school में पढ़ रहे हैं याद रखना यह बहुत अच्छी चीज़ में आपको बता रहा हूं और बहुत important चीज़ बता रहा हूं बहुत सब्सक्राइब ऐसी अगर आपने को डॉक्टर का ट्विशन खोला है बहुत साई लोग आजकल खोलते हैं कोचिंग क्यों इतना पढ़ाई नहीं होती है तो क्या होता है लोग बोलते हैं हम इसका कोचिंग कर आएंगे तो आगर आपके पास ऐसा कोई offer आता है कि हमारे लिए आप add run करो तो आप सीधा यहां पर ड्वालों को डारेक्ट डारेक्ट उनको टार्गेट कर सकते हो ओके तो ऐसे करके आप education level पर टार्गेट करते हो ओके अब देखो education level के जो नीचे है field of study field of study मतलब जो भी उनकी field है उस study को आप तार्गेट कर सकते हो रही मैं बायो लिखा तो बायो chemist को आप यहां से टार्गेट कर सकते हैं डारेक्ट करोगे अब बायो chemist को यहां पर select हो गया ओके ऐसे करके आप इंको टार्गेट कर सकते हो field of study सो कितना ज्यादा detail है ना कितना ज्यादा facebook ने हर चीज़ easy बना दिये facebook ऐसे ही लोगों के data collect करता है और इस चीज़ में हम लोग को वह help करता है वह collect करता है देन आपको यह offer करता है वह हमारे platform पे आओ एड चलाओ लोगों का direct brainwash करो और काफी अच्छी आज़ी earning करो राइट ऐसी आप school and university level पे target कर सकते हैं और यह देखो यह और भी गजब की चीज़ है इसको बोलते हैं अंडर great years मतलब कि मालो मैंने पढ़ाई की 2009 से 2014 तक तो आप चाहते हो कि भाई आप मुझे टार्गेट करो या मेरे से बहुत सा लोग टार्गेट करो जो 2009 से 2014 तक पढ़ाई किये 2015 तक 2012 तक पढ़ सकते हो भाई 2009 प्लस 2000 अपने को टार्गेट करना है 2012 माल लो तो 2012 अब इतने जो लोग है देखो इतने सारे लोगों को Facebook आड आपकी दिखाएगा यह भी गजब का option है ओके अब नेक्स जो है वह आपको इसमें देता है financial financial में आप जैसी जाओ कि तो आपको income का जाएगा income को जैसी यहां पर आप open करोगे तो आपको बताएगा जो income वाला है यह अपने लिए भी नहीं है ठीक है यह US के लिए क्योंकि यहां का थोड़ा सा income विवस्था सही नहीं है इसलिए यह market को Facebook नहीं बता रहा है मैंने इंडिया डाल के रखा है इसलिए यहां पर को US दिखा रह and reselling जो करते हैं उनके लिए बहुत ज्यादा ही फायदे बंद या आपको store चलाना चाहते हो लाइक आप ड्रॉप शुपिंग कर जो यह जो चीज लाइफ इवेंट यहां बहुत ज्यादा फायदा होगा आपको ठीक है सबसे पहला जो option देखो वो दिया anniversary का देखो जो आपको यहां पर सुईदा फैसिलिटी दी जा रही है आप डारेक्ट उनको टार्गेट करो और उनको वो एड शो करो लाइक चॉकलेट गेट यह सब शो करो कि भाई वो अपने पार्टनर को दें राइट अपने विहाफ को दें तो ऐसे करके आप उनका ब्रेन वाश कर सकत यहां डारेक्ट उनको टार्गेट करके राइट ऐसा आप एक एड भी बना सकते हो लाइक एए आई नो यू आई नो यू यू अनुवर अनुवर्सिरी इस कमिंग एड इस यू आर ब्रेंग इस गिफ्ट इस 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 बीटिफल गिफ और यूर बिहाफ लाइक इस तरह लोग अचंबित अमेज हो जाते हैं तो यह भी डिपेंड करता है कि आप एड सेट कैसे बनाते हो कितना ज्यादा क्यों कितना ज्यादा सोच के राइट याद रखना इस चीज़ को जो मैं आपको बता रहा हूं बहुत अच्छा गेम बता रहा हूं अगर आप अच्छे से करते हो एड अच्छा बनाते हो और डिटेल टार्गेटिंग सही से करते हो बहुत जाता रेविन्यू जनरेट कर सकते हो राइट अब नीचे देखो अवे फ्रॉम फैमिली फैमिली से दूर है तो उनको टिफिन डबा या किसी सर्विस की जरूबत है तो ऐसे करके आप कोई ऐसे ही जैसे कि मैंने बताया कि जैसे कि मान लोग किसी का बंटे आने वाला है सब्टेमबर चल रहा है तो आप एक एड बनाओ ऐसा एसा पॉइंट करके बोलो लोग अमेज़ हो जाएंगे अरे इसको कैसे पता लोगों को थोड़ी ना पता है कि इतना डिटेल टार्गेट सब्लॉख कर सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से राइट जिसे आजखल पॉलिटिकल पाटी कर रहे हैं जो है कंगे बहुत बड़े नियुमांग दें रहे हैं और इस सब की टूल्स की साहता जाए फेस्बूक एड्स हो गया गूगल एड्स वो आपके ब्रेन को वाश कर रहे हैं राइट ऐसे ही आप भी प्ले कर सकते हो अपने कस्टमर्स के साथ लेकिन अच्छे वे के लिए अच्छे कामों पे लिए राइट अब ऐसे ही फ्रेंड्सिप म of men with a birthday in zero to seven days मतलब एक अच्छा दोस close friend और उसके दोस्त का बड़्डे आने वाला है seven days में तो फेस्बूक को क्या क्या पता है राइट उसका बड़्डे आने वाला है seven days में तो आप आप सोचो क्या seven days में उनको क्या offer कर सकते हो उस product की ad चलाओ या आप किसी company का चला रहे हो तो anniversary हो गया friends of friend हो गया आप देखो long distance relationship के लिए भी add चला सकते हो new jobs बहुत सारी आते हैं आजकल उनके लिए आप चला सकते हो यहाँ डाइट क्लिक करोगा और डाइट चलने लगा new relationship newly engaged लोग जो अभी अभी श्रादी करने वाले है वही आप gifts उनको offer कर सकते हो यह gift अपने add बहुत अच्छा बनाना होगा recently moved जो यहां से कहीं और गये हैं उनके लिए भी आप add चला सकते हो फिर वही कि उनको कि service की जरुबत है इस तरह के लोगों को आप target कर सकते हो right अब जो नीचे है इसका जो third option है वो है parents तो parents में आपका all parents आ जाता है ठीक है जो भी है आपका ज gadgets यह सब आप इंका add चला सकते हो और यहां पर देखो यहां पर ही बहुत detail targeting है छे से आठ साल के बच्चलों के लिए है तेरह से सत्रह एक से दो नौ से बारा तीन से पांच अठरह से 26 तो मतलब बहुत ही जादा detail में आपको target करने का option मिल जाता है उसके और नीचे अगर मैं single है तो वह भी है राइट वीडियो है तो वह भी है तो ऐसे करके सब के लिए आप add run कर सकते हो डिपेंड करते है आप कितना जादा सोच के add run करते हो इंप्लोई किसी कंपनी में वह इंप्लोई कंपनी का नाम टाइप करना पड़ेगा देन वहाँ पर आपका आएगा ठीक है ऐसी इंडस्ट्री का नाम ले सकते हो यहां selection का option है सीधा आप सेलेक्शन कर सकते हो बिजनस बेस पे cleaning पे मतलब जो भी इंडस्ट्री आप उसको ड डायरेक्ट यारेक्ट आपको कुछ भीृति असको रगिंख सब्सक्राइब कर सकते हो आप लिजुम है ऍटेक्र स्पहलीं दॉट्र उन्हें को सब्सक्री में डिक यह इस में जैसे के मैने बताए कि लोगों को point करके खेलो लोगों को यह सब चीज़ों के बारे में नहीं पता रइट अगर उनको पता रहा थो आप किसी भी business को easy dominate किया जा सकता है अगर आपको हर चीज पताद ले जाए कि यह यह चीज़ें ऐसे होते हैं Facebook क्यों कर पा रहा है लोगों को जो सोचल मीडिया वो क्यों लोगों को डॉमिनेट कर पा रहा है विकॉस देन नो कि brainwash कैसे करना है आप देखते हो ना कैसे amazing amazing ads बनाते हैं आपका कभी हम लोग ही कुछ amazed हो जाते हैं कुछ ads को देखे अरे यार यह कैसे हो गया बात मतलता है अरे हां यह ऐसे थो होता है तो जब marketer हो सकते है marketer के brain को wash कर दिया जाता है तो आप लोग हैं उनको wash करना कितना ज्यादा easy है सोचो थोड़ा सा दिमाग लगाओ और यह जो सारी चीज़े मैं बताता हूं इसको खुद से जाके देखा करो मेरे दोस्तों तब ही आप इसको ध्यान से सीख पाऊगे expert level तक पहुँच पाऊगे मैं तो इस लिए अभी से start कर दो इस वीडियो में इतना ही next वीडियो में हम लोग और भी चीज़ों की बात करेंगे interest behavior and all और गाइस वीडियो को like करो share करो जितना हो सक्या और मुझे comment करके बताओ कि आपको वीडियो कैसी लग रही है अच्छी लग रही है या नहीं लग रही है प